तो दोस्तों आज मैं आपको दिखाने वाला हूं को बना कर दिखांगे दोस्तों आप थोड़ा से दिमाग भी लगाएंगे तो आप इसकी रिपेरिंग करना भी सीख जाएंगे और भी फोर समरसबल पॉम्प की रिपेरिंग का भाग तो मैंने आप लोट कर दिया आया है यदि आपने ना देखा तो विडिक बिक्सक्रिप्शन मुस्कली मिल जाएगा पहुंच जाको उसे देख सकते हैं हालो फ्रेंड्स मैं उन्हें सब्सक्राइब करें तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं यह जोस्तों आप इस चैनल पर नहीं है तो प्लिस चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल एकन पर प्रेस करें ताकि इसी तरह में आपको समरसबल के बारें जान करी देता र कि फिर आंडरें अब्स्री दोस्तों मैं आपको कुछ पार्ट कि नाम यहां पर बता देता हूं कि यह देखी दोस्तों यह एंपसीलर है जो कि श्टील का बना होता है दोस्तों पानी निकलता है और यह कास्टिंग का बाल हूल है जो की कास्टिंग का होता है और इसके अंदर हमने यह देखे रबर की बूसिंग पहले ही बिठा दिये और दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हो कि यह रबर बूसिंग काम क्या करते जिए दोस्तों इस पे एक स्लिव भूमती है जो की अंपिलर के उपर लगी रहती है और वो इस लिए इस रबर बूसिंग के अंदर भूमते जिससे साप्टिंग को बहुत ही सपोर्ट मिलता है और वो टेड़ी नहीं होते यदि दोस्तों साप्टिंग टेड़ी हो जाएगे तो एंपिलर बहुत आपस में घिश जाएगे है और यह देखिए सिटेल की साप्टिंग जो की धीस मंने की है सिस्टी सटर आत्रा एमन की है और यह देखिए यहां पिछावी के खांचे बने होता है पहले से ही ऑजिए ब्सक्रीड को हाई और यह देखिए पर मोटर पर जूड़ा रएता है कि यह देखिए दोस्तों यह 18 mm कि होल वाले की स्टेल की होती है जो कि आपिलर के नीचे रहती है यानि के एंपिले में चाल सेट के लिए यही काम में आती है के द और यह देखिए दोस्तो बड़ी वाल इसलिए और जो मैंने आपको भी बताए एक पीलर को पर लगती है और जो रबल की बूर्सिंग होती है बावल में काश्टिंग बावल में ते यह होंते हैं जिससे सप्टिंग टेडंग ही नहीं होती है और सप्टिंग को बहुत ही सपोर्ट मिलता है और देखी今 इस टर्ड है जो कि हम origins कि इस तरछ से चड़ा देते हैं यह 8-7 का इस्टर्ड दोस्तों, 8-25 का इस्टर्ड बोलते हैं, इसकी साइज है, और कुछ इस तरह से हम इस पर टाइट कर देते हैं, हाथ से ही, और यह देखिए, यह एनर्वी है, जो की धाई की लाइन है, यानि की धाई इंच की इसकी लाइन है, यह दोस्तों, यह देखिए, यहाँ पर ढाई की लाइन है, चलिए दोस्तों, अब हम मराने की और आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए, साप्टिंग पर मैंने चावी लगा दिये, और अब इसके उपर, पम के कपल को हम कुछ इस तरह से लगा देते हैं, अब दोस्तों, हमें साप्टिंग और पम के कपल को दोनों आपको आपस में जोनने के लिए, यानि कि दोनों को जुड़े रहने के लिए, यहाँ पर एलंकी बोल्ट की जरूरत पड़ती है, जो कि आठ हे में का होता है, और यहाँ पर थोड़ा से लोक टाइट लगा कि उस बोल्ट में यहाँ पर साप्टिंग और कपल को टाइट कर देते हैं इस इलंकी बोल्ट से, लोक टाइट लगाने के क्या फायदे हैं दोस्तों क्योंकि यह वीशिक्स का समर्शिबल का पंप होता है, जो कि खुल भी जाता है, इसलिए लोक टाइट लगाने से टाइट रहेगा, खुलेगा नहीं, और कुछ इस तरह से बोल्ट को लगा के लंकी पाना से इसे टाइट कर देते हैं, और दोस्तों मैं पंप के आपको पूरी प्रोसेस बताता है, पंप का पानी कैसे निकालता है, दोस्तों जी हाँ, मोटर पंप के कपल को घुमाती है, कपल जब इस साप्टिंग से जॉइंट होता है, तो वह साप्टिंग को घुमाता है, और साप्टिंग में जो चावी के खाचे में चावी लगी रहती है उसमें एंपिलर फिक्स होता है जो कि एंपिलर घूमता है तो वही पानी निकालता है दोस्तों बस यह इसकी प्रोसेस है और देखिए दोस्तों यहां पर साप्टिंग पर लाग लगा करके कुछ इस तरह से कमंटें लगल को फुल टाइट कर देखे दोस्तों हमने लग के बॉल्ट को टाइट कर दिया और कुछी उस तरह से अब ही हमारी साफ्टिंग और कपपल दिखती है अब इसके अंदर से सउक प्नें डालते हैं सक्षन में दोस्तों एन न कि फूष होती है मेटल के मेटल की बूस होती है उसको हमने पहले वहां पर बिठा दिया और दोस्तों कहीं कहीं पर उस सक्षन में रबर की बूस भी आ जाती है और देखिए जो मैंने आपको छोटी स्लिव बताई थी जो की सबसे नीचे हम सेटिंग की स्लिव इसे यहां पर डाल देते हैं और अब इसके उपर डाल देते हैं जो दस्तों मैंने आपको पहले इस बता दिया था यह स्टेल का एंपिलर जो की 125 नंबर का है और यह पंप साड़े साथ एच्पी आठ इस्टेच का यानि कि साड़े साथ ए यहां पर दोस्तने यहां पर चारह में देख रहा हुए अच्पी चार मिन्या चाहिए जापर यहां पर देखें उससाज़ कम लग रहा है इसलिए अम यहां पर वसारिंक्त कर आप्रवादा और एक एमम इसकी जड़ाई होते हैं यानि कि मोटा इसकी एक एमम और इसका होल 18 mm का होता है कि और फिर से एंपिलर को यहां पर डाल के हम देखेंगे कि चाल सही है कि नहीं चाल किस तरह आपे देखी दोस्तों देखते हैं कि आए एंपिलर को हाथ से पकड़के सक्शन वाब पे उठा लेते हैं और जो पमपका कपल होता है उसमें जग होती है वही चाल होती जी मेरे हाथ पर देखिए चारेमम की चावी है जिसको आपे हम डाल के देखते हैं कि चाल सही है कि नहीं अब देखिए दोस्तों चारा में सही लग रही है चारे में पूरी-पूरी जा रही है यहां पर आपके अपके अब कारे इसके उपर हम स्लीव डालेंगों भड़ी वाली दोस्ती आपको दिखाए दी और यह और खास बात दोस्ते आपे ओएल डाल देना है तभी फॉल्म दो जाना है दोस्तों कि आपे देखिए दोस्ते एंपिलर के नीचे नेक रिंग होती है जो कि रबड की होती है उसको कैसे बिठाते हैं वाउल में और मैं आपको आगई इस वीडियम बताऊंगा अब इससे बड़ी स्लिव इसके इंपिलर के उपर डालेंगे जो कि मैंने आपको बताया कि कास्टिंग के बाउल में जो रबर की बूस हमने बिठाए थी वो ये स्लिव उस बूस पे घूमेगी ये बड़ी वाली स्लिव है दोस्तों यहां पर भी थोड़ा होल लगा देंगे जिससे रबर के बूस में इसलिव आसानी से घूम सके और पंप अच्छा फ्री हो सके यानि के अच्छा घूमें कुछ इस तरह से पहला बाउल हमने यहां पर लगा दिया है और वो स्लिव देखिए यहां पर दिख रही है अब इसके उपर हम दूसरे एंपिलर डालेंगे दोस्तों यहां पर देखिए दूसरे एंपिलर डाल रहे हैं कुछ इस तरह से बिठा देंगे और देख लेंगे कि चाल सही है यहां नहीं यहां पर देखिए फिर से नेक रिंग पर एंपिलर के ओएल थोड़ा से लगा देंगे और उसके उपर बड़ी स्लिव बड़ी वाली स्लिव हमें डालते ही जाना है दोस्तों यह देखिए बड़ी वाली स्लिव है उसको हम यहां पर डाल दी स्लिव की साइज दोस्तों 18 mm की होल वाली और 45 mm की लंबाई है यानि कि इसको हम 18-45 भी बोल सकते हैं अब देखिए यहां पर दोस्तों यह बावल है जो की कास्टिंग का है इसके इंपिलर के उपर कुछ इस लकड़े का कोई भी वस्तों हो सके उससे ही आप मार सकते हैं यहां पर डाइट थोड़ा वहीं मार सकते दोस्तों कुछ इस तरह लगा कि बिठा देंगे देखिए दोस्तों हमारा दो स्टेज कंप्लीट हो गया है अब हम आगे बढ़ते हैं तीसरे स्टेज की और अब और देखिए एक चावी अब दूसरी चावी हम लगाते हैं दोस्तों चावी आमने बूलनी है क्योंकि इसी चावी से जो चार-चार की चावी है इसी चावी से इंपिलर घूमता आ है अब इस तरह से हमें मार के बिठा देते हैं साप्टिंग में चावी को जो हो में देखिए चावी के खांचे में चावी कुछ इस तरह से हमने बीठा दिया है अब पिलर के ऊपर मधी डालेंगे बड़ी वाली कर जितना हमें फिलर अदर लाउन उतनी उसके ऊपर उतनी स्लिव डालने स्लिव काम क्या करती दोस्ति को सपोर्ट देती है जब दोस्तों इसके उपर हम बावल बिठाते हैं तो बावल में रगे रबर बूस्त पे इस लिए गूमते जिससे साप्टिंग टेड़ी नहीं होते हैं उसको बहुत ही सपोर्ट मिलता है बस यही कारण है अब यह देखिए दोस्तों नेकरिंग है जो कि रबड की बनी होती है दोस्तों यहां पर जब हम नेकरिंग नहीं बिठाएंगे तो एंपिलर और बावल के बीच में ज्यादा जगा हो जाती है जिससे की पानी आधा तो बाहर निकल जाएगा जिससे पूम प्रेसर ही नहीं बनी देखा इससलिए हम यहां पर निकरिंग बिठाने पड़ती है अ जिस दरसे रबड की नेकरिंग होती है, जो बहूंस पे कुछ इस थार्फ में बिठाते हैं क है तैज चो अब दोंस्ते आपर देखिए है तीसरा स्टेज मारत कम्प्लेट हो चुका है तीन स्टेज हमने कम्प्लेट कर लिया और 5 स्टेज अभी बाकि हैं यह दोस्तों स्टेज कर स्टेज के आए आपको पता यहां पे जितना बाउल और एमपिलर होता है यह तीन बावल और तीन इंपिलर तो तीन स्टेज का वह वा वीश जितना बावल और जिदना फिलर होता हो श्टेज कहलाता है और देखे चौथा एंपिलर भी हमने आपर डाल दिया और अच्छे से घुमा के भी देख लेना कि फ्री है जाम तो नहीं हो रहा और देखे दोस्तों फिर से हम चाल चेक करने वाले यानि कि साप्टिंग और बाउल को एंपिलर को उपर से आप पकर लेंगे और नीचे किसी आवल्ए आप देखे हैं कि चारि में मिचाल है यान है यह स're इसके ऊपर हम सलीव डाल देते हैं बटेए वाली और स्लिव यहां पर हमारी फ्री जाने जाहिए नहीं तो कभी पम जाम हुआ तो इसे खोलने में भी बहुत ही दिक्कत हो सकती है और फिर से कुछ इस तरह से हम यहां पर बाउल बिठा देंगे कास्टिंग का और आराम-आराम से मार के इसे बिठा देते हैं कि पम को हुआ के हमें देख लिए नहीं पम फ्री हो रहा है या नहीं कि अब देखी दोस्तों यहां पर छटवे हैं इंपिलर को हम डाल देते हैं पर फिर से इसके उपर हम वहीं बड़ी वाले स्लिव जिसकी लंबाई अठारा एम्म की होल वाले और पैंतालिस इम्म इसकी लंबाई है कि जो की दोस्तों 25 इम्म रबर बूस के उपर अंदर भूमती है यहां दोस्तों यह places की अंदर 25 इम्म है की आम शट्म देखेंगे दोस्तों आहे हैं अर करे इस तरह हम लाश्ट आप लाश्ट एंपले देखिए दोस्त हमने यहां पर दोस्तों बहुत ही आपको ध्यान देना होता है क्योंकि इस पर में प्रेसर मानने जा रहे हैं जो कि सब्सक्राइब आधा है में उपर रख नहीं है ताकि जब लिए लगा कि फुल टाइट करें तो इंपलेट सिर्फ आधा है में यारिक दवेगा तो नहीं क्योंकि यह स्टील का होता यदि हम एक दो रख देंगे तो पांप जाम हो जाएगा प्री नहीं होगा दोस्तों इसलिए स्लिए स्लिव स्लिव को साप्टिंग से आधा है में उपर रखनी है बहुत दो तीन बार चार बार पांच बार जितना बार हो सकते हैं आप चेक कीजिए आधा है में यहां पर रहनी चाहिए नहीं तो बिल्कुल जाम हो जाएगा और चलने लाइक तो नहीं रहेगा अब इस लिए क्योंकि उपर हम टॉप वाइसा रखके लंकी बोल्ट से फुल टाइट कर देंगे और इसे लंकी बोल्ट में देखिए दोस्तों लॉप टाइट भी लगा देंगे जिससे यह बोल्ट खुलेगा नहीं बेल्कुल जम जाएगा दोस्तों अंदर और कुछ इस तरह से टॉप वाइसर कूपर बोल्ट लगा कि इस पाने से इसको फुल टाइट कर देना है कि इस पाने को देखिए हम एंपे लगार के इस पाने से हमें फुल ehmen कर देना जिंदयों को बोल्ट को फुल टाइट कर देना है दोस्तों जोतेगे दोस्तों में जोर्पर फिर से वहां पर नेकरिंग पर जो मनें रबर की भीछा थी आभी और स्लिव को येरा nossa और यह देखिए बाउल और नर्वी को हमने पहले से जॉइन कर दिया था और कुछ इस तरह से हम यहां पर बिठा देंगे यह और जैदी दोस्तों हम थोड़ा से जाम हो रहा है तो कुछ इस तरह से हमें पटक किसको फ्री भी कर लेना होता है जो कि सभी बाउल बहुत ही अराम से बैठ जाते हैं और देखे पंप हमारा फ्री भूम रहा है यानि कि यह चलेगा दोस्तों और जैदी थोड़ा टाइट हो रहा है तो फिर से इते हैं और कुछ दोस्तों यह पंप इस तरह से दिख रहा है अभी है …… और देखे दोस्तों यह जो श्टैट बहा है निगले थे जिसको अब नआ लगाया था भी उसको यह आछह में के नट से कर देगे दिस्ष्चे दौस्तो एक बाउल दूसरे बाउल गल दूसरे तीसरा है जैसे बाउल दूस्तों जॉइंट हो जाए जिससे नहीं तो डार में चला जाएगा बोर में चला जाएगा दोस्तों 8 mm का नट है और इस टैट में कुछ इस तरह से लगा कि इसे हम फोल्टाइट कर देना है और दोस्तों एक दूसरे को यह बकडे रहते हैं बोल्ट के हिसाब से यानि कि नट बोल्ट के सहारे एक दूसर due नटे रहते हैं और कुछ फम में दोस्तों पट्डी आते हैं सीधि पड़्टि अनर्विश सक्ष्ण में टाइट हो जाती है और इस आठे में को पाने से यहां पर लगाके हम फूल टाइट कर देना है जैसा कि दोस्तों एक बाउल में आठ इस्टाट आठ नटा आते हैं इसले दोस्ते यह वीडियो आपको पसंद आयो तो प्लीज लाइक से कमेंट और सब्सक्राइब करने ना भूए